Students, welcome to Campaas with Lens. Today we will study about garbage in garbage out. Students, ये class 6 का चैप्टर है और आप अब हमें ये बताइए कि गार्बेज होता क्या है। ज़्यादातर बच्चों को पता होगा गार्बेज का मतलब होता है जो कूड़ा कचरा या गंदगी हमारे आसपास भी होती है, घरों से भी निकलती है, उसी को हम गार्बेज कहते हैं। और ये कई तरीके की गार्बेज होती हैं जिसके बारे में हम आगे स्टडी करेंगे। अब सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपना chapter. Each household generates garbage. हर हाउस होल्ड यानी घरों से बहुत तरीके का गार्बेज या वेस्ट मटेरियल डेली निकलता है। हम उन आइटम्स को सबको थ्रो कर देते, फेंक देते जिनकी हमें ज़रूरत नहीं होती। The garbage generated by an entire town. अब ये गार्बेज जो होता है, ये कूड़ा कचरा पूरे टाउन से, पूरी सिटी से बहुत सारा कलेक्ट किया जाता है। और कौन कलेक्ट करता है? Municipal authorities from garbage dumps for disposable. अब इसमें जो म्युनिसिपल अथॉरिटीज़ होती है, अब आपने देखा होगा कि आपके घरों से डेली बहुत सारा आ, कूड़ा करकच और वो जो आ, कचरा होता है, ये सब इकट्ठा किया जाता है, बहुत ज़्यादा इकट्ठा किया जाता है। फिर उसे एक जगह जाकर गार्बेज डंप में कर दिया जाता है जिससे कि वो डिस्पोज़ किया जाए। लेकिन the amount of garbage is so huge, ये जो इतना सारा गार्बेज इकट्ठा होता है, ये इतना ज़्यादा होता है कि उसे डिस्पोज करना यानी ख़त्म करना भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। It can not be burnt, इसे हम जला भी नहीं सकते हैं क्योंकि इससे क्या होता है, बहुत ज़्यादा पॉइजनियस गैसेस भी निकलती हैं और पॉइजनियस धुआँ निकलता है बहुत ज़्यादा, जिससे कि पूरा हमारी एयर, एनवायरनमेंट, एटमॉस्फेयर सब ख़राब हो जाता है। It can not be thrown into water, अब ना हम इसे पानी में फेंक सकते हैं क्योंकि ये पानी को पॉल्यूट कर देगा और पानी को पॉल्यूट करने के बाद क्या हो जाएगा, जब पानी पॉल्यूट हो जाएगा तो वाटर एनिमल्स मरने लगेंगे, उनके ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। Usually a city's garbage is disposed of in a low lying open area. ज़्यादातर सिटी का जो गार्बेज होता है वो एक निचली सतह पर, निचले एरिया में डंप किया जाता है, वहाँ पर ख़त्म करने का काम किया जाता है, जिसको लैंडफिल कहा जाता है। ये इम्पॉर्टेंट है, what is landfill.
Here the part of garbage that can be used again is separated out. यहाँ पर जो गार्बेज का पार्ट दोबारा यूज़ किया जा सकता है उसे अलग कर लिया जाता है और नॉन यूज़फुल पार्ट उसको लैंडफिल के अंदर फैला दिया जाता है। जैसे कि आप एक कोई गड्ढा होता है, गड्ढे में आप मिट्टी भरते जाएँ, मिट्टी भरते जाएँ तो उसके बाद आपको क्या होगा, कुछ टाइम बाद वो लेवल में गड्ढा हो जाएगा और वो बिल्कुल फ्लैट सरफेस बन जाएगा। उसी तरह से यहाँ पर लैंड फिलिंग करी जाती है और कवर किया जाता है सॉइल की लेयर से। After the landfill is completely full, जब लैंडफिल पूरा हो जाता है यानी वो लेवल में आ जाता है तो इसे किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, पार्क और अ प्लेग्राउंड में, प्लेग्राउंड जहाँ पर खेलते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, इसमें भी बहुत से बच्चे इंद्रप्रस्थ पार्क यहाँ पर मेंशन कर रखा है न्यू दिल्ली में। बहुत से स्टूडेंट्स दिल्ली में रहते भी होंगे और बहुत से स्टूडेंट्स दिल्ली गए भी होंगे। तो वहाँ पर इंद्रप्रस्थ एक प्लेस है, वहीं पर दिल्ली में इस पार्क को बनाया गया है, वो लैंडफिल से ही के ही थ्रू बनाया गया है। उसके अंदर नीचे इतना ज़्यादा डंप्ड गार्बेज है। Now types of waste. अब वेस्ट भी कितने तरीके के होते हैं, how many types of waste are there? So students, there are two type of waste that we generate depending on their sources. अब दो तरीके के वेस्ट होते हैं जो कि घरों से निकलते हैं। एक होता है बायोडिग्रेडेबल वेस्ट और एक होता है non biodegradable waste. Biodegradable waste वो होता है स्टूडेंट्स जो अपने आप नेचुरल तरीके से मिट्टी में मिक्स हो जाता है माइक्रोब्स के थ्रू। और नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट होता है जो बिल्कुल भी उसको हम आ, वो ख़त्म नहीं हो सकता है। बायो नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट होता है जो कि ख़त्म नहीं हो सकता या सॉइल में मिक्स नहीं हो सकता। Let's study. Biodegradable waste is waste that we decay and mix with the soil. Soil में मिक्स हो जाता है। All waste derived from living matter is biodegradable. जितना भी लिविंग मैटर से निकल रहा है वेस्ट वो बायोडिग्रेडेबल होता है। This includes food waste, जैसे फूड वेस्ट हो गया, जैसे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के छिलके हो गए, मीट और बोन्स हो गया एनिमल्स का, लीव्स फूल पत्तियाँ हो गई, पेपर, पेपर और पे, पेंसिल शेविंग। पेंसिल शेविंग पता है, पेंसिल शेविंग जब आप पेंसिल को शार्पन करते हैं शार्पनर से और उसके बाद जो उसका ऊपर का वेस्ट निकलता है उसे पेंसिल शेविंग कहा जाता है। अब पेपर और पेंसिल शेविंग हमारा लिविंग मैटर में कैसे आ गया, क्योंकि पेपर और पेंसिल दोनों ही ट्रीज़ से मिलकर, ट्रीज़ से ही बनते हैं।
Non non biodegradable waste is waste that will not decay. ना तो वो डिके होता है, ना ही सॉइल में मिक्स होता है। This includes, अब इसमें कौन कौन से होते हैं? प्लास्टिक, जैसे कि प्लास्टिक बैग यानी पॉलिथिन्स, प्लास्टिक मटेरियल जो भी प्लास्टिक का सामान है, मेटल जिसमें कि containers, cold drink cans, pins, needles कुछ भी आ सकता है। मेटल का जो भी सामान होता है वो आसानी से ख़त्म नहीं किया जा सकता। ग्लास, ओल्ड बॉटल्स हो गई, ग्लास के पीसेस हो गए छोटे छोटे, या बल्ब हो गए। हम students reusing and recycling waste, हम दोबारा से कैसे किसी भी वेस्ट को यूज़ कर सकते हैं या फिर रिसाइकिल किया जा सकता है, यानी उनको दोबारा कोई नया प्रोडक्ट, नया रूप उन्हें दिया जा सकता है। किसी भी वेस्ट को फेंकने से पहले उसको हमें ये देख लेना चाहिए कि क्या वो दोबारा यूज़ हो सकता है या नहीं हो सकता। One way of reducing the amount of waste to be thrown away is to reuse whatever can be used again. हम जैसे एक बहुत सिंपल सा मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देती हूँ वाटर का। वाटर भी वेस्ट होता है, लेकिन उसमें वाटर में क्या होता है, जैसे हमने कपड़े धोए हैं, मम्मा ने कपड़े धोए या फ्रूट्स वेजिटेबल्स को वॉश करा, तो वो क्या करा, डायरेक्ट नल के नीचे रगड़ के मम्मी धोती जा रही हैं और पानी बहता जा रहा है। हम एक तरीका और भी तो कर सकते हैं कि उसके नीचे एक बकेट रख लें या कोई बर्तन रख लें और जो पानी उसका कलेक्ट हो रहा है वो या तो हम प्लांट्स में डाल दें या हम उसको मॉपिंग में, पोछे में यूज़ कर लें। तो ये रीयूज़ कहा जाता है। या इसी का एक और एग्जाम्पल आपको देते हैं, जितने भी वेजिटेबल पील्स होते हैं, फ्रूट पील्स होते हैं, उन्हें इकट्ठा कर लिया जाता है और उनको इकट्ठा करने के बाद डिकम्पोज़ किया जाता है या फिर उसको कंपोस्ट बना लिया जाता है। कंपोस्ट के बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे, वो एक तरीके का फर्टिलाइज़र तैयार हो जाता है। अब नेक्स्ट आ रहा है रिसाइकिल का। Another is to use, recycle it. Recycling involves collecting waste material and processing them to make new products. अब रिसाइकलिंग में क्या होता है, जितना भी वेस्ट मटेरियल होता है उसको प्रोसेस करने के बाद में एक नया प्रोडक्ट तैयार कर लिया जाता है। जैसे न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर को हम दे देते हैं, जो वेस्ट पिकर आता है उसको, जो कलेक्टर आता है उसको देने के बाद, जैसे हम हिंदी में कबाड़ी बोलते हैं, वो क्या करते हैं, वो ले जाकर सेल कर देते हैं और उनके बाद जो पेपर बैग्स बन जाते हैं। पेपर बैग्स यानी पेपर के लिफाफे जो होते हैं जिसमें आप सामान ले लेकर खाती हैं, वो सब चीज़।
Both reusing and recycling reduce the amount of waste thrown into the community dustbin and therefore make the environment cleaner. अब रीयूजिंग और रिसाइकलिंग अगर करी जाती है तो उसकी वजह से क्या होगा, वेस्ट बहुत कम फेंकेगा और उसकी वजह से भी एनवायरनमेंट क्लीन रह सकता है। सेग्रीगेशन ऑफ वेस्ट, सेग्रीगेशन का मतलब होता है किसी चीज़ को अलग करना। अब स्टूडेंट्स जो वेस्ट हमारे पास इकट्ठा हुआ है हम उसे बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल में अलग-अलग कर सकते हैं कि कौन सा वेस्ट हमारा दोबारा से यूज किया जा सकता है, यूज़ कर सकते हैं और कौन सा नहीं हो सकता है, तो उनके हम अलग-अलग डस्टबिन्स बना सकते हैं। Every household should have two garbage bins. हर घर में दो तरीके के गार्बेज बिन्स होने चाहिए। वन फॉर बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, एक तो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट का जिसमें आप फल, सब्जी या और, और जैसे पेपर हो गया और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप उसके अंदर डाल सकते हैं। लेकिन जो दूसरा होता है डस्टबिन जो नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है उसमें आप टिन का सामान, प्लास्टिक हो गया, कैरी बैग्स हो गया, पॉलीथिन्स हो गए या कांच का सामान हो गया जो हम डिस्पोज इजीली नहीं कर सकते हैं उसे डाल सकते हैं। तो ये अलग-अलग हो जाएगा तो ये बहुत इजी वे हो जाएगा इसे डिस्पोज करना। Ideally there should be a third, ये तो दो हमारे अलग डस्टबिन हमें करनी चाहिए, लेकिन एक देखा जाए तो थर्ड वाला बिन भी होना चाहिए जो कि टॉक्सिक वेस्ट का होता है, जिसमें हम जहरीली चीज़ें, पॉइजनियस जो वेस्ट होता है उसे डाल सकते हैं। जैसे मेडिसिन्स हो गया, बैटरी हो गया, ड्राइड पेंट है या ड्राइड शू पॉलिश है, ये सब बहुत ज़्यादा जहरीले होते हैं और इन्हें अलग तरीके से डिस्पोज किया जाता है, इसीलिए इन्हें हम अलग डस्टबिन में डाल सकते हैं। These are much more difficult to display of safely. ये ज़्यादा नहीं तो इन सबको क्या हो जाएगा, डिस्पोज करना सेफ तरीके से बहुत मुश्किल हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, अब नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे रिसाइकलिंग बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। अगर आपको ये चैप्टर समझ आया, अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। Thank you.